आई गाई जेवनुमान स्वागा रखता आप सभी का आज बात करने वाले हैं इंडिया के टॉप फोर में इंक्लूड अनाइटी जैपूर में क्या आपको जेएमें जन्वरी की आल इंडिया राइंग के कौणिंग कुछ ब्रांच मिल पाएगी या नहीं सबसे मैंने बात कर पर आपको जैपूर में कोई ब्रांच मिल पा रही है या नहीं कम्पूर साइंस के लिए एनाइटी जैपूर में ओपन के डिगरी के जिसके 6000 के अंदर EWS में 828, OBC 2000, SC 890, ST 281 आपको जैपूर में ज्यादा प्राली ब्रांच नहीं है नई ब्रांच है इसके लिए ओपन के डिगरी में 8000, EWS 1000, OBC 2300, SC 1000 के अंदर और ST में जिसके 400 के अंदर रेंक है मिलने की पॉस्पिलिटी है इलेक्रोंजन कम्पूरिकेशन के लिए ओपन के डिगरी 10,000, EWS 1500, OBC 3800, SC 2000, ST 897 इलेक्रिकल इंजिनिंग के लिए ओपन के डिगरी में 17,000 के अंदर की AR, EWS में 2500, OBC 5400, SC करीबन 3300, ST में 1100 के अंदर जिसके रेंक है अलेक्रिकल ब्रांच मिल पाई थी जो कोर ब्रांचेज में लास्ट में अनुमेली ब्रांचेज हैं उनमें में मेकैनिकल मेकैनिकल के लिए ओपन के डिगरी में 24,000, EWS 3700, OBC 7700, SC 4500 और ST में जिसकी रेंक 1800 के असपास है इलेक्रिकल केमिकल इंजिनिंग 30,000 के अंदर ओपन में EWS 4600, OBC करीबन 10,000, SC में 5000 और ST में 2200, सिविल इंजिनिंग 35,000 के अंदर की ओपन के डिगरी में AAR पे, EWS में 6000, OBC 11,000 के डिगरी रेंक के बाद कर रहा हूं है SC में 4700 और ST में 2000, सबसे लास की ब्रांच जो है NIT जैपूर में वो मेटलर्जी की है, मेटलर्जी की ओपन के डिगरी से कट ओफ में करीबन 42,000 के आसपास की AAR पे, EWS में के डिगरी रेंक 6500, OBC 13,400, SC 7800 और ST में जिसकी रेंक 2800 के बिलो है, उसको NIT जैपूर में बेटलर्जी ब्रांच चुल पाएगी, यह जो cut-off ranks है, यह ranks All India Quote, यारी Other State Quote से है, अगर आपका जैपूर से या राजिसान दे सौरी ऐसा बोले हम 12 है, तो यह Home State Quote से rank में बदलाव आएगा, तो क्या लिखे कमेंट में NIT जैपूर में क्या कोई ब् पार ही है, विश्यो और दे बेस्ट, जैनल वान